कक्षा 11वीं के सभी विद्यार्थी ध्यान दें, यदि आप त्रैमासिक पेपर में अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो आज मैं आपके लिए 11वीं का हिंदी का त्रैमासिक पेपर का फुल सॉल्यूशन लेकर आया हूं, वो भी कॉपी में लिखा हुआ। तो देखिए, सबसे पहला जो प्रश्न है वहाँ सही विकल्प चुनकर लिखिए, छः नंबर आपको इसके मिलेंगे। हिंदी कविता का जागरण काल किस युग को माना जाता है? तो देखिए, हिंदी कविता का यदि हम जागरण काल की बात करें तो उसे कहते हैं भारतेंदु युग को। ठीक है, भारत शब्द किस भाषा का है? तो जो भारत है वहां संस्कृत भाषा का शब्द है। ठीक है, सुप्रसिद्ध उपन्यास चंद्रकांता संतति के उपन्यासकार है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सा देवकी नंदन खत्री। कलाओं के लिए स्वर्ण युग कहलाता है, तो देखिए इसका क्या है, गुप्त साम्राज्य की मुगल काल की वैदिक काल के मौर्य साम्राज्य, तो इसका सही ऑप्शन रहेगा आ, यानी कि गुप्त साम्राज्य। नोट में छाप छपने वाला पहला अखबार था, तो वहां क्या था, बंगाल गजट। तो पांचवें का हो गया बंगाल गजट। ठीक है, चलिए इसके बाद छठा देखते हैं। क्रिया विशेषण कितने के प्रकार होते हैं? तो क्रिया विशेषण के कितने प्रकार होते हैं? तो चार, इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो में है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये भी आपसे सात नंबर में पूछा गया है। कबीर ने ईश्वर की डडेडे सत्ता मानी है, ठीक है, तो उन्होंने एक सत्ता मानी है, यानी कि वो कह रहे हैं कि भगवान एक ही रूप में होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा एक। चलिए दूसरा देखते हैं। आलोचना के क्षेत्र में वरदान स्वरूप का आगमन हुआ, तो किसका आगमन हुआ? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे आचार्य चंद्र शुक्ल। चलिए क्वेश्चन नंबर जो तीन है इसमें क्या दिया गया है, दुनिया सोती थी पर दुनिया की डेडेस जागती थी। देखिए दुनिया हमेशा सोती थी, लेकिन जो दुनिया की जो जीव है वहां सोती थी, ये जागती थी। ठीक है, शब्दकोश ना केवल शब्दों के अर्थ बताता है बल्कि शब्दों का रिक्त स्थान होता है। तो शब्दों का क्या होता है ये खजाना। चलिए पांचवा क्या कह रहा है, मियाँ चारपाई पर बैठे और रिक्त स्थान का मजा ले रहे थे, तो किसका मजा ले रहे थे? वो बीड़ी का मजा ले रहे थे, पीने का।
छठा क्या है? काव्य का सौंदर्य बढ़ाने वाले धर्म को हम क्या कहते हैं? वो कहलाता है आपका अलंकार। और अंतिम जो सातवां है, ये क्या कह रहा है कि दुर्घटना में उपसर्ग है। तो देखिए, दुर्घटना में जो उपसर्ग है वहां है दूर। ठीक है, तो ये थे आपके रिक्त स्थान। चलिए क्वेश्चन नंबर जो तीन है, इसमें आपसे क्या पूछा गया है? सही जोड़ी छह नंबर की। तो देखिए कुई का अन्य नाम, तो देखिए कुई का जो अन्य नाम है वहां है आपका पार। सरकारी पत्र, जो सरकारी पत्र होते हैं वो कहलाते हैं औपचारिक पत्र। डार से बिछुड़ी, डार से बिछुड़ी, तो इसका सही ऑप्शन आपका रहेगा कृष्णा सोबती। कवित्त, कवित्त क्या है? में कवित्त में कितने चरण होते हैं? तो कवित्त में हमेशा चार चरण होते हैं। शब्द और अर्थ का संबंध, शब्द और अर्थ का जो संबंध है वो क्या कहलाता है? आपकी शब्द शक्ति। और राष्ट्र राजभाषा है वह है सरकारी कामकाज की भाषा। चलिए इसके बाद अगला देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो चार है, इसमें आपसे एक वाक्य में प्रश्न उत्तर पूछे गए हैं। चलिए अब इनका भी अच्छे से देख लेते हैं। देखिए, मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से मिलकर बना है या पंच तत्वों से मिलकर हुआ है? तो देखिए, जैसा कि आप जानते ही हैं, धरती, आकाश, जल, वायु और क्या है अंतिम? अग्नि। ठीक है, चलिए दूसरा क्या है? कला और बूढ़ा चांद किसका काव्य संग्रह है? तो देखिए कला और चांद, बूढ़ा चांद किसका काव्य संग्रह है? तो सुमित्रा नंदन पंत का। सुमित्रा नंदन पंत का। ठीक है, चलिए धरातल पर बहने वाले पानी को हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पालर पानी। पालर पानी। चलिए चौथा क्या है? दूरदर्शन आकानी आकाशवाणी से कब अलग हुआ? तो जो दूरदर्शन है वो आकाशवाणी से एक अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर में अलग हुआ। पांचवा देखते हैं क्या कह रहा है। कबीर ने संसार को क्या कहकर संबोधित किया है? तो देखिए, कबीर ने संसार को क्या कहकर संबोधित किया? चलिए तो बावला कहकर कबीर ने संसार को संबोधित किया है। देखिए, का शब्द गुण को और क्या कहा जाता है? देखिए, शब्द गुण का एक और नाम है काव्य गुण। काव्य गुण। चलिए, सातवां देखते हैं। अनेक शब्दों में व्यक्त किए जाने वाले भाव अथवा विचार को एक शब्द में व्यक्त करना क्या कहलाता है? तो उसे कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है, तो ये है आपके एक वाक्य में उत्तर, स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। चलिए सत्य सत्य की ओर बढ़ते हैं जल्दी से। लौकिक साहित्य आदिकाल की विशेष उपलब्धि है, तो बिल्कुल एकदम राइट है, पहला राइट हो जाएगा आपका। दूसरा जो है, वैदिक काल में संगीत के चार प्रकार का उल्लेख देखने को मिलता है, तो असत्य बात है। इंटरनेट सभी संचार माध्यमों का मिला जुला रूप है, जो इंटरनेट है वो सारे संचार माध्यमों का एक तरह का मिला जुला रूप है, तो सही है। कबीर की जो माँ थी वो स्नातक पढ़ी हुई थी, वो अनपढ़ थी, ठीक है, तो इसलिए असत्य हो गया। कविता का जो आभूषण होता है वहाँ अलंकार है, ठीक है। असुर का एक पर्यायवाची शब्द क्या है? आ, एक पर्यायवाची शब्द इसका अरिष्ट है, ठीक है, ये अरिष्ट है, तो ये बात क्या है, असत्य है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर जो छः है, इससे आपके दो दो अंक के क्वेश्चन आंसर शुरू हो गए हैं, तो यहाँ से बढ़िया से इनके स्क्रीनशॉट लीजिएगा। भक्ति काल की निर्गुण प्रेम मार्गी शाखा की दो विशेषताएं आपको बतानी है। प्रयोगवादी कविता की दो विशेषताएं लिखनी है। लोग मीरा को बाहुरी क्यों कहते हैं? पथिक का मन कहाँ विचरना चाहता है? हिंदी गद्य के प्रारंभिक यानी भारतेंदु युग का परिचय देना है। हिंदी के प्रमुख कहानीकारों के नाम और उनकी रचनाएं बतानी है। नमक का दरोगा कहानी का कौन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है और क्यों? धनराम मोहन को, को प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था? ठीक है, दो नंबर के सारे प्रश्न चल रहे हैं आपके। लता ने, लेखक ने लता की गायकी की किन विशेषताओं को उजागर किया? राजस्थान में कोई किसे कहते हैं? पटकथा लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है? किसी भी दैनिक अखबार में राजनीतिक खबरें ज़्यादा ज़्यादा स्थान को घेरती है, ठीक है। चलिए इसके बाद है आपका बारहवां प्रश्न है, काव्य में ओजगुण किसे कहते हैं? संदेह अलंकार की को परिभाषा सहित आपको बताना है। दोहा छंद के लक्षण आपको उदाहरण सहित बताने हैं।
अभिधा शब्द शक्ति की परिभाषा को स्व उदाहरण बताना है। तीन शब्द है, मुहावरा है, इनका अर्थ बताना है, पहाड़ टूटना, माथा ठटकना, ठीक है। और राष्ट्रभाषा से आप क्या समझते हैं, बेर, क्रोध का आचार या मुरब्बा है, इसका भाव पल्लवन आपको बताना है। और इसमें संदेहवाचक और निषेधवाचक में ये वाक्यों को आपको परिवर्तित करना है। इसके बाद आपको देखिए क्वेश्चन नंबर जो 16 है उसमें पूछा गया है, तीन नंबर से शुरू हो गए यहाँ से, मीरा और सुमित्रा नंदन पंत का काव्यगत परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर दीजिए। दो रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष, साहित्य में स्थान। कृष्णा सोबती और प्रेमचंद का परिचय आपको बताने हैं। दो रचना, भाषा शैली और साहित्य में इनका स्थान। चलिए क्वेश्चन नंबर जो 18 है, इसमें आपको एक जल संरक्षण पर एक विज्ञापन बताना है और एक संवाद लिखना है, या तो फिर आपको या फिर विज्ञापन आपको देना है। क्वेश्चन नंबर 19 में आपको अपठित गद्यांश दिए गए हैं, यहाँ से स्क्रीनशॉट पढ़ लीजिएगा आप और अच्छे से इनके आंसर ढूंढ लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 में आपको संदर्भ प्रसंग व्याख्या अच्छे से बतानी है। इसके बाद जो अगला है देखिए ये संदर्भ प्रसंग व्याख्या हो गई 20 की। क्वेश्चन 21 में आपको अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, एक जो टॉपिक दिया गया रहेगा उसी में से आपको प्रश्न उत्तर छांटने हैं। चलिए ये उसका अथवा का है, इसके बाद ये उसके क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर जो बाईस है उसमें परीक्षा काल में ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग पर प्रतिबंध हेतु जिलाधीश को एक आवेदन पत्र देना है, या फिर प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने पर अपने मित्र को बधाई पत्र। और अंतिम जो प्रश्न रहेगा आपका क्वेश्चन नंबर तेईस, चार अंक का, इसमें कोई भी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है, किंतु थोड़ा सा संक्षिप्त लिखना है, ठीक है। तो इस तरह था ये आपका class 11th का मोस्ट इम्पोर्टेंट सेट। इसी के अलावा भी एक सेट और है, दोनों सेटों को आपने अच्छे से कंप्लीट कर लिया तो आपका त्रैमासिक पेपर में एक अंक भी नहीं कटेगा, और जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर उस सेट को भी आप देख लीजिएगा।